गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम तू पंजाबी क्लास अफ प्लस टू, आज दी इस वीडियो विच असी लेक लगा तार वद रही वसों, अते मुनुक्खी लापरवाही दे सफा 93 दी रीडिंग करांगे, पर इस तो पहला असी पिछले काम नू दोरावांगे. कि तर्ती उपर मुनुक्खी वसों वदन कारण जिते पानी दे सुरोध खत्म हो रहे हन, उते पुगोलिक तापमान वदन कारण तर्ती दे तुरेयां तो बरफ बिगल रही है, ते सागरा दी डूंगाई वद रही है, जो जमीनी पागनू अपनी बुकल वेच ले रही है. इस्तों इलावा लेखक ने परतक कीता है कि चोने दी काश्ट कारण मिथेन गैस उपजदी है, जो कारबन डाई अकसाइड तो वीवदेरे खतरनाक है. इस्तों इलावा लेखक परतक करदा है कि मनुक्खदा जनम कुद्रदे वस है, पर मनुक्खी जीवन नो कुद्रत ना इक मिक होके पोगणा, ए मनुक्खदी आपनी सूज, समझ, निर्ख अते पच्छान दा मोहताज है. लेखक ने इस लेख विच ए भी ब्यान कीता है कि नो ग्रेयां विचों केवल तर्ती ही जहा ग्रेय है, जिस उपर जीवन दी हूंद संभव है. तर्ती दी आपनी उमर प पहला पानी विच हुया है. पाव की जीवन दी शुरुवात पहला तर्ती उपर एकत्तर हुए, पानी विच हुई, ते उस तो बाद खुश्क पाग दे उपर जीवन दा विकास हुया. देर स्टुडेंट्स, नाउ वी विल रीड पेज नंबर नाइंटी थ्री पर इस तो पहला असी पेज नाइंटी थ्री दे, तिन पैर यां दे, डिफिकल्ट वोर्ड्स दे, मीनिंग डिसकस करांगे. फर्स्ट डिफिकल्ट वर्ड है उपजिया. उपजिया तो पाव है पैदा हुईया जा उत्पन हुईया. नेक्स वर्ड है उपरंथ, बाद विच. अगला वर्ड है विच्रन दे समराथ. विच्रन दे समराथ, पाव की तरती उपर रहन दे योग. नेक्स्ट है दुवल्ले, दुवल्ले पाव दो तरांदे जा दो टंगानाल. बान मानस तो पाव है मनोख दी मुडली किसम जा अरंबक उसदा रूप पाव जंगल विच्रन वाला मनोख. अगला डिफिकल्ट वर्ड है जारी. जारी तो पाव है निरंतर चल्दा रहन वाला. अगला शब्द है संतुलत. संतुलत तो पाव है सावे, बराबर, जिनना विच्कोई डोल जा विगाड ना होवे. अगला शब्द है उलार आया. उलार आया तो पाव है विगाड आया जा संतुलन कायम ना रहा. होण. नेक्स वर्ड है गेड गिड़दा रहा. गेड गिड़दा तो पाव की चक्कर चलदा रहा जाँ परकरिया चल्दी रहन दी है. अगला शब्द है मदोलन. मदोलन तो पाव लिताडना, कुचलना. उलकामा. उलकामा तो पाव है अकाशी पेंड. शण दी पुण दी रही. शण दी पुण दी रही. पाव कश्ट सेंदी रही. जिवें अंदरों फट दी रही. पाट दी रही. अगला शब्द है शताब्दी. शताब्दी तो पाव है सदी जां सौ साल दा समा. हांजी होन असी पेज 93 दी रीडिंग शुरू करांगे. 40 क्रोड वर्यां पहला मच्छियां उपजियां. जिस दे 4 क्रोड वर्यां उपरंत जल अंदरला जीवन खुश्क तरती उपर विजरन दे समराथ हो गया. डड़वां तों किरले अते मलपां तों कीट बने. अते किरलेयां दे दुवल्ले विकास द्वारा पशू अते पश्वादी एक लगर ने बांदरा आते बन मांचा चोदी हुंदी होई ने मनोख दा रूपता रहा. बन मांचा नालों मनोख नू वक होए नू सत्तर लख वरे हो गया. पर जेस मनोख दी नसल आज जेस नसार विखे है इस दी उमर लख को वरे दी है. अंज इस पैरे तो उस पश्ट हुंदा है कि तरती उपर सब तो पहला जीवन दा विकास पाणी वीच होया. ते पाणी वीच सब तो पहला जीव जिसने जन्म लेया ओ मच्छियां सन. 40 क्रोड वरे पहला तरती दे उपर पाणी दे विच मच्छियां दा जन्म होया. ते मच्छियां तो बाद चार करोड़ साल तक जहां चार करोड़ वरियातों बाद जो जीव जल्दे विच पैदा होए ओही जीव फिर तर्ती दे उपर जहां तर्ती दे खुश्क पाग दे उपर रैन दे योग हो सकी सो इनना पाणी विचले जीवां विच्चों जो सबतों पहला जीव सी और डड़ू सी जो तरती दे उपर रहन दे काबल हो सक्या फिर डड़ूआ तों एक नवी किसम दे जानवर किरले पैदा हुए इससे तरह मलपा तों कई कीट पावकीडे पतंगेयां दा विकास हुए ते फिर किरलेयां दे विकास दुबारा कई होर पशू अते समान विच उड़न वाले पंची होंद विच आए इस तरह जो पशूआ दा विकास हुए ता पशूआ दी एक किसम बांदरा अते बन मानसां दे विच्चों होली होली मनोख रूपी जानवर दा विकास हुए ते इस तरह बन मानसा तों जेस मनोख दा विकास हुए उस मनोख दी उमर सत्तर लख साल है पर जेस मनोख़ दी नसल नू आज जासी संसार विच वेख रहे हां एस मनोख़ दी नसल दी उमर केवल लख कु वरे ही है नो नेक्स पेरा तर्ती उपर जीवन दा विकास रुक्या नहीं है पाव की अजे वी तर्ती उपर कई नवे नवे जीवा जन्तुआ दा जनम ते उनन दा विकास निरंतर जारी है ते ओन वाले समय विच वी तर्ती दे उपर मनोखतों बाद कई जीव जन्तु नविया जातियां जनम लेंदियां ने विक्सत हुंदियां रहन गया क्योंकि मनोखधा जो समसार वीच प्रवेश होया है जो उपर जनम होया है उवह तर्थी उपर ले बदल दे कहलापा न्युसार जय अनुकूल नवियां, जातियां, कई नवें जीवां ते प्राणियां दा तर्तिव पर विकास ते जनम हुन्दा रहेगा। शेक रोडवरे पहला जीकर डाइनो किरले लुप्त हुए ता इसे करके। प्रिथवी उपरताद इना दा उसे प्रकार दा दब्दबासी जीवें आज मनोख दा है। स्टूडेंट्स इस पैरे विच लेखक ने मनोख नुए चितावने दिती है कि तर्ति उपर विचरन वाले जीवां अते कुदरती वाता वरंदे विच जद वी उलार आया है। प्रभाव की असंतुलन जा विगाड पैदा होया है ता इस दा नुकसान तर्ति उपर ले प्राणिया ते जीवा नुँ ही सेहना प्या है। जिमे के लेकक ने डाइनासोर दी उदारान देती है कि तर्ति उपर आय तो 6 क्रोड सार पहला डाइनासोर ना दा किरला बहती प्रभावशील ते शक्ति शाली जीव सी। पर इसनु अलोप होना प्या इस दी किसम खतम हो गई क्योंकि इसने तर्ति उपर ले वाता वरंदे नाल आपने आपनू संतोलत नहीं रख्या। जदकी इसे दे ही समकाली पाव इसे दे समेत ही होन वाले मकडी अते केकडे जोकी डाइनासोर वांगी 6 क्रोड साल पुराने जीवान ते बहुत ही तुष ते ममूली जीवान आज वी संसार विच मुझूद हान क्योंकि इना ने कुदृत नाल आपने सबंदा नू डोलन न प्रित्वी उपर बिपतावांदा अते आफतावांदा गेड गिड़दा ही रहनदा है कटाक्शी वी करना कदी इस नू मदोलन लग पेंदियां हान अते कदी इस उपर उलकावांदी वर्खा होन लग पेंदी है जवाला मुखियां दे फुटारयां नाल वी कई वार एश शन दी पुन दी रही है अते भरफानी यूगता नियम बद इस उपर ले जीवन नाल लुकन मिटी खेट दे ही रहन दी हन हाँ जी इस पैरे वीच लेकरक ने लिख्या है कि जदों तो प्रित्वी होंद वीच आई है इसनों समय समय ते कई कुदर्ती आफ्टां कई कुदर्ती मुश्कलां जां कुरोपियां दा समना करना पेंदा रहा है जिवें कि कई वार सूरई तो ओन वालियां कटाक्शी वी तार दियां जा नुकसान पहुंचोंदियां हान जो जीव इनक टाक्शी वी करना दे वरुद्ध लड़न दी समरत्था राख दे हान ओ जीऊंदे रहन दे हान ते बाकी प्राणी खत्म हो जान दे हान एससे तरा कई वार पुलाड पाव स्पेस वीच वीचों कई अकाशी पेंड जो हन ओ तरती दे उपर डिग दे हान पाव तरती दे वाजू मंडल दी खेच वेच जा गुरूता कर्शन दी खेच वेच जदो ओंदे हान ता ओ तेजी नल तरती वाल वाद दे हान कई वार ते ए उलकामा जा अकाशी पेंड रगड दे कारण स्पेस वेची ही सड़की स्वाव जन दे हान पर कई वार तरती दे किसे हिस्से उपर डिग के तबाही मचों दे हान जवाला मुखियां दे फूटारया नाल वी कई वार आ शन्दी पुन दी रही है तरती दे अंदर अते बहर कई जवाला मुखि हान जदो ओ इजवाला मुखिय फट दे हान तै इना वीचूं आग दे अंग्यार अते लावा फोट दा है जिस दे नाल तर्ती दे उपर अते तर्ती उपर ले जीवल नू बहुत नुकसान पहुँचदा है अते बरफानी युग ता नियम बद इस उपर ले जीवल नाल लुकण मिटी खेट दे ही रहन दे हन बरफानी युग तो पाव है आइस एज वहांद तक तरती उपरकुल 5 वराइस एज आ चुकी है पहली आइस एज पाव बर्फानी जुग जो सी ओ दू अर्ब साल जा दो मिलियन साल पहला आया सी निजम बाद टांगनल तरती दे उपर जिदों आईस एज शुरू हुन दी है परिवर्तन दे अगे टिक नहीं पूंदे जा इस परिवर्तन दे अनुसार आपने आपनु टाल नहीं पूंदे ओना दी हूंद सदा ले तरती तो 눈 लुप्त हो जन्दी है पर प्रित्वी इस हाद तक कदी भी नहीं सी रूली जिन्ने की आज मनोख कारण इहे रूल रही है आपनी लाख को वरे दी उमर दोरान मनोख प्रित्वी लई हो और ना जीवा जिहा ही एक जीव सी पर पिछले सो वरे दोरान इस दी हूंद प्रित्वी लई संकट बन गई अते इस शताब दी दे पिछले पाखचता इस दा विचरन जिवे के नीतशे ने किया सी प्रित्वी लई बकाईदा रोग बन गया हाँ जी इना सत्रा मेंच लेखक ने सपश्ट कीता है कि पावे समे समेते तर्ती नू कई कुदर्ती आफ्तां दा समना करना पैंदा रहा है जिवे की कटाक्शी वी करना उलकावा जवाला मुखी अते बरफानी यूग पर इना आफ्तावा कारण वी तर्ती दी ओ दुर्द किती है तर्ती उपर मनोख दी उमर लाखो को वरे है एस समय दुरान तर्ती उपरला मनोख तर्ती उपरले बाकी जीवा वांग ही तर्ती ते वीचरदा रहा है पाव की होड़ना जीवा वांग उसने तर्ती नू कोई नुकसान नहीं पहुंचाया सी पर पिछले सौ वरे प पर मनोख दी हूं दही मनोख तरती लई संकट बढगई है नीटशे handy विद्वान दा विचार है के पिशले सौ वरिया दूरान जिस टांग नाल मनोख तरती नू रोल रहा है उससे हिसाब नाल मनोख तरती लई एक रोग बढगया है ते इस तरह इतरती दे विनाश दा कारण बन रहा है Dear students, आज जैसी इस वीडियो विच पेज 93 दे तिन पैरियां दी रीडिंग कीती है जैसी अगली वीडियो विच पेज 94 दे चर्चा करांगे Till then, goodbye